नमस्कार साथियों, आप सबका स्वागत है। हमारा दिमाग क्यों सोचता है? हमारा दिमाग सोचने की प्रक्रिया तब होती है जब वह जानकारी को संग्रहित करता है, इसे प्रक्रिया करता है और उस पर विचार करता है। दिमाग सोचने के लिए एक समय सीमा में बहुत सारे कॉन्सेप्ट, धारणाएं, अनुभव और ज्ञान का उपयोग करता है जो हमने अपने जीवन भर में अभिभावकों, शिक्षकों, संगठनों, सामाजिक संप्रदायों, अनुभवों और प्राथमिकताओं के माध्यम से प्राप्त किया होता है। दिमाग की सोचने की क्रिया बहुत जटिल है और इसमें बहुत सारे न्यूरॉन्स, न्यूरल नेटवर्क्स और गंभीरता से संबंधित प्रक्रियाएं शामिल होती हैं। हमारे दिमाग के विभिन्न हिस्से जैसे कि नीचे टिप्पणी करते समय उच्चतम स्तरीय मंडल, हिपोकैम्पस और संघर्ष प्रभावित हो सकते हैं। इन क्षेत्रों के बीच न्यूरोनल संचार और brain केमिस्ट्री के उपयोग से जटिल संचार नेटवर्क बनता है। दिमाग की सोचने की प्रक्रिया व्यक्तिगत होती है और हर व्यक्ति की सोचने की प्रक्रिया अद्वितीय होती है। यह प्रक्रिया विभिन्न प्रासंगिक तत्वों, सामग्रियों और परिस्थितियों पर निर्भर करती है जो व्यक्ति के जीवन में मौजूद होते हैं। इसके अलावा ध्यान देने योग्य है कि हमारा दिमाग सोचने के लिए नहीं सोचता है, बल्कि वह एक न्यूरल नेटवर्क है जो एक बहुत संवेदनशील और संरचित तरीके से कार्य करता है। सोचने का प्रक्रिया एक अद्यतन और सचित्रित प्रक्रिया है जिसमें हमारे विचार, भावनाएं और अनुभव एक तंत्रिका नेटवर्क में संगठित होते हैं और जिनका परिणाम हमारी सोच और ज्ञान होता है। मनुष्य का दिमाग उसकी सोचने, अनुभव करने और निर्धारित कार्रवाई करने की क्षमता को नियंत्रित करने के लिए जिम्मेदार होता है। दिमाग भौतिकी, रसायन विज्ञान, बायोलॉजी और न्यूरोसाइंस के प्रिंसिपल्स पर आधारित होता है। दिमाग में विभिन्न प्रकार के न्यूरॉन्स सार्वजनिक कहावत से बात करेंगे होते हैं जो एक दूसरे के साथ बातचीत करते हैं और विभिन्न कार्यों का समर्थन करते हैं। जब हम किसी विचार, प्रश्न या समस्या के बारे में सोचते हैं तो हमारे दिमाग के अंदर कई न्यूरॉन्स अपने बीच संचार करते हैं। यह संचार विभिन्न रासायनिक और बायोलॉजिक प्रक्रियाओं के माध्यम से होता है। न्यूरॉन्स विभिन्न तरीकों से एक दूसरे से संवाद करते हैं, जैसे कि सिनाप्सिस, द्वितीय इलेक्ट्रिकल और केमिकल संदेश भेजने के लिए जगह के माध्यम से इलेक्ट्रिकल और केमिकल संकेतों को रिलीज करके। यह न्यूरोनिक संचार सिस्टम सोचने के लिए एक आंतरिक भाषा या संचार माध्यम प्रदान करता है जिसे हम मन कहते हैं। यह संचार संगठनशीलता और विभिन्न धार्मिक गतिविधियों को समर्थन करता है जिनमें समस्याओं का समाधान ढूंढना, प्रतिस्पर्धा, कल्पना, सृजनात्मकता और विचारशीलता शामिल हो सकती है।
हालांकि मनुष्य के dimag ki soch व्यक्तिगत होती है और कई अंशों पर निर्भर करती है, जैसे कि उनके anubhav, siksha, sanskritik प्रभाव और आदतें। इसके अलावा dimag का संरचना और कार्य भी सोचने पर प्रभाव डाल सकते हैं। सारांश के रूप में, हमारा dimag सोचने के लिए एक जटिल और संगठित संचार सिस्टम है जो विभिन्न प्रक्रियाओं के माध्यम से कार्य करता है और हमें ज्ञान, anubhav और निर्णय लेने में मदद करता है। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को मेरा प्यार भरा धन्यवाद।